Good morning class six welcome to your Hindi class आज हम अपना chapter number fourteen Hindi grammar का शुरू करने वाले हैं और टॉपिक का नाम है वाक्य। इस चैप्टर में आप वाक्य का अर्थ, परिभाषा, वाक्य के अंग, इन सब के बारे में और वाक्य के क्रम की अशुद्धियों के बारे में पढ़ने वाले हो। देखो बच्चों, शब्दों के मेल से बनी सार्थक व क्रमबद्ध रचना को वाक्य कहते हैं। वाक्य के अंग क्या हैं? दो अंग हैं इसके, उद्देश्य और विधेय। वाक्य के इस भाग को जिसमें उद्देश्य है हमारा तो वाक्य के इस भाग में कर्ता होता है और विधेय वाक्य के इस भाग में कर्ता के बारे में बताया जाता है। विशेष नियम किस प्रकार हैं? कई बार कर्ता वाक्य के बीच में भी होता है और कुछ अन्य वाक्य ऐसे भी होते हैं। कर्ता यानी उद्देश्य ज़्यादातर ने के साथ होता है या फिर बिना विभक्ति के अकेला आता है। में या पर किसी कर्ता यानी उद्देश्य के साथ नहीं जुड़े होते। वाक्य के भेद, वाक्य के, वाक्य को दो आधारों पर बांटा जाता है, अर्थ के आधार पर और रचना के आधार पर। तो अर्थ के आधार पर वाक्य के जो भेद हैं वो हैं विधानवाचक वाक्य और निषेधवाचक वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य, आज्ञावाचक, संकेतवाचक। आठ भेद होते हैं इसके। तो विधानवाचक में किसी काम के होने या करने को, करने की सामान्य जानकारी देने वाले वाक्यों को विधानवाचक वाक्य कहा जाता है। निषेधवाचक जिन वाक्यों में न का भाव प्रकट होता है। प्रश्नवाचक जिन वाक्यों में प्रश्न का भाव प्रकट होता है। इच्छावाचक जिन वाक्यों में इच्छा, शुभकामना, आशीष आदि का भाव प्रकट होता है। आज्ञावाचक जिन वाक्यों में आदेश व अनुरोध आदि का भाव प्रकट होता है। संकेतवाचक संदेश संकेतवाचक में यदि अगर से शुरू होने वाले वाक्य संकेतवाचक वाक्य कहलाते हैं। संदेहवाचक जिन वाक्य की क्रिया में होने में संदेह होता है उसे संदेहवाचक वाक्य कहते हैं। विस्मय आदि बोधक वाक्य जिन वाक्यों में हर्ष, शोक, घृणा, आश्चर्य आदि के भाव प्रकट होते हैं उन्हें विस्मय आदि बोधक वाक्य कहते हैं। मत निषेधवाचक शब्द है, यह आज्ञा के साथ जुड़कर उसे भी निषेधवाचक कर देता है।
रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद हैं। सरल वाक्य, जिन वाक्य में एक उद्देश्य, एक विधेय होता है, उन्हें सरल वाक्य कहते हैं। संयुक्त वाचक, जब दो वाक्य और किंतु इसलिए आदि से जुड़े होते हैं, उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। मिश्र वाक्य, जो जिसे जैसे ही, जब जब, जहाँ जहाँ की, क्योंकि, यदि आदि से जुड़े उपवाक्य मिश्र वाक्य कहलाते हैं। तो बच्चों, हम मिलेंगे अगली क्लास में। तब तक के लिए बाय।